जहें दोस्तों तो हम लोग पिछले वीडियो में देखे थे पॉलिटिक कुछ कोश्चन देखे थे जो कि काफी महत्पोन थे तो इस वीडियो में भी हम लोग देखने वाले पॉलिटिक कोश्चन जो कि ये भी बहुत ही महत्पोन कोश्चन है तो चलिए देखते हैं देखिए पहला कोशन के रहा है कि भारतिय समिधान सभा की संघिये सकती समीतिक अध्यक्ष कौन थे क्यारा कोशन कि भारतिय समिधान सभा की संघिये सकती समीतिक अध्यक्ष कौन थे तो इसके अध्यक्ष ने 15 जबाला नहरू थे अगला कोश्चन है भारत के समिधान में पर्थम संस्वदन कब हुआ था तो भारत के समिधान में पर्थम संस्वदन कब हुआ था तो भारत के समिधान में पर्थम संस्वदन कब हुआ था तो भारत के समिधान में पर्थम संस्वदन कब हुआ था तो भारत के समिधान में प भारत में स्वरव पर्थम 2 अक्ट्वर 1969 को पंचायती राजवरिस्था का सुभारम कहां से शुरू किया गया था। तो ईबियम के पहली वा इस्तिमाल किया गया था। नाइटे ठीटू में केरल के सत्तर पारूर विधान सभा छेतर में किया गया था। अगला कोशन है। दल बदल से सम्मधित कानून का उल्लेक किस अनुसूची में है। तो दल बदल कानून का उल्लेक जो है वो हमें दस भी अनुसूची में देखने को मिलती है। अगला कोशन है सरकारिया आयोग का सम्मध किस से है। तो इनका सम्मध केंद और राजय सम्मधों से है। अगला कोशन है कि राजय सभा कम भंग की जा सकती है। तो राजय सभा को भंग कभी नहीं किया जा सकता क्योंकि ये एक एस्थाई सदस से है। कैसा सदस्थ है यह स्थाई सदस्थ है यानि प्रमानिट सदस्थ है है अगला कुश्षन है कि लोग सभा को कौन भंग कर सकता है तो लोग आगला कुछन है अगला कुछ मैं राजय पाल का कारिकाल कितनी अबधी का होता है तो राजय पाल का पत बता दे कि इनका कोई कि फिक्स है यह तory आता है यह बिन ओन sour nom Film के। अगला कुश्चन है कि समिधान के कीस अनुछेद के अधार पर देश में विर्तिया पात की घोषना की जा सकती है मतनव अभी तक नहीं लगी है अगला कुश्चन है कि भाद के राष्ठपती पद पर निवाशित होने के लिए किसी व्यक्ति की निमतम आयू कितनी होनी चाहिए तो उनकी आयू होना चाहिए कम सकम 35 वर्ष होना चाहिए अगला कुश्चन है राष्ट पती राजे सभा में कितने सदस्यों को मनुनित करते हैं तो वो करते हैं 12 सदस्यों को मनुनित करते हैं अगला कुश्चन है यदि पधाम मतरी या कोई अन्य मतरी सदन का सदस्य नहीं है तो उसे पत्पव बने रहने के लिए कितने दिनों के अंदर संसंद का सतस्य बनना आवस्यक होती है तो उनको 6 मा के अंदर संसंद का सतस्य बनना आवस्यक होती है अगला कुश्चन है कि भारतिय सेनाओं का सर्वोज सेनापती कोन होता है तो वो होते हैं राश्पती होते हैं अगला कुश्चन है कि अब तक भाद के समिधान की उद्देशी का यानि परस्तावना में कितनी बार संसोधन खिरिया किया जा चुका है तो ये किया है सिर्फ एक बार ही किया गया है अगला कुश्चन है कि संसत के संयुक बैठे की अधिक्षता कोन करता है तो संसत के संयुक बैठे की अधिक्षता करता है वो लोग सभा अधिक्ष करते हैं अगला कुश्चन है सर्वुष नियाले के मुख्य न्यादिस की निक्ति कोन करता है यह हमारे भायत के राजपती करते हैं अगला कुश्चन है कि राजय सभा के सदेश्यू का कारीकाल कितना होता है इनका कारीकाल होता छे वर्षू का होता है अगला कोष्चन है कि समिधान में मुलक कर्टेव्यों की कुलसंख्या कितनी हैël ईए 11 है कितने हां 11 है अगला कोष्चन है कि भार्तिये सेंख का मंतिर प्रईशत किसके परती सामोिक रूप से जिमेदार होता है तो वो होता है लोक सभागे परती जिमिदार होता है अगला कोश्चन है कि भारतिय नागरी को प्राण 1110 तंतता का सनक्षरण की स अनुष्यत के द्वारा पदान किया गया है तो वो अनुष्यत है अनुष्यत 21 के तहत अगला कुश्चन है कि वेस्क मता धिकार की आयू सीमा 21 वर्स से घटा का 18 वर्स किस समिधान संसोदन अधिनियम के द्वाड़ा किया गया है तो वो अधिनियम था 61 समिधान संसोदन अधिनियम 1989 को जो है ये मताधियेकार की आयू जो 21 वर्षे घटाक 18 वर्ष कर दिया गया था अगला कुश्चन है बावनवा समिधान संसोदन अधिनियम किस से सम्मधित है ये सम्मधित है दल बदल कारणों से सम्मधित है अगला कुश्चन है कि भारतिय समिधान में मूल कर्तेव्य को किस समिधान संसोदन अधिनियम के द्वारा समलित किया गया है तो ये समलित किया गया है 42 सबा समिधान संसोदन अधिनियम 1976 के तहत अगला कुछन है कि भारतिय समिधान के किस भाग को भारतिय समिधान की आतमा की संग्या दी गई है तो वो है परस्ताबना अगला कुश्चन है कि भात में सर्वज किसे माना गया है तो भात में सर्वज माना गया समिधान को माना गया है अगला कुश्चन है कि देशी रियासतों को भारतिय संग का अंग बनाने में किसने सबसे महत्पूर्ण भुमिका अधा की थी तो वो अधा किये थे सदा बल्लेवा पर टेल और बेपी मेंन न की थी अगला कुश्चन है कि राश्पती के निर्वाचक मंडल में कौन को सामिल होते हैं तो इनके निर्वाचक मंडल में सामिल होते हैं संसक दोनों सदनों के निर्वाचक सदस्य होते हैं और राज्ययों का विधान सभाव के सदस्य होते हैं अगला कुश्चन है कि house of the people को लोकसभा का नाम किस वर्ष दिया गया था तो ये दिया गया था 1954 में तो दोस्तो आज का वीडियो यहीं पर समावत होती है फिर मिलते हैं अगले वीडियो में